स्वागत है दोस्तों आपका आपके चैनल परमा एडुग्यान में। हम सभी लोग B.Ed 1st year के MCQs कर रहे हैं, जो कि आपके आगरा यूनिवर्सिटी और राजा महेंद्र प्रताप यूनिवर्सिटी की परीक्षा होने वाली है, उनसे रिलेटेड हैं और ये सभी MCQs संजय पब्लिकेशंस के हैं। तो अभी हम लोग ये पेपर कर रहे हैं, पेपर 5, विषयों की समझ एवं विद्यालय विषय। इसका एक पार्ट हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, या दूसरा पार्ट होगा। एक पार्ट में हम लोगों ने 2 यूनिट की चर्चा की है। अब इसमें हम लोग बचे हुए 3 यूनिट्स के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले मैं आप सभी लोगों को बता देना चाहता हूँ, जिन लोगों ने नहीं देखा है, इसके मैंने 4 पेपर्स कंप्लीट करा दिए हैं और उसकी मैंने प्लेलिस्ट भी बनाई हुई है B.Ed 1st year करके, आप लोग वहाँ से बाकी पेपर्स को देख सकते हैं। और अभी जो बचे हुए आपके पेपर्स हैं वो डेली बेसिस पे मैं आपके सारे एग्ज़ाम होने से पहले कंप्लीट करा दूँगा, तो आप सभी लोग प्लीज़ पैनिक मत हो, आपके सारे MCQs कंप्लीट हो जाएंगे जो भी सब्जेक्ट्स के हैं। तो अब हम लोग कंप्लीट करेंगे आज का जो बचा हुआ पार्ट है इसका बी डी 105 का पार्ट इकाई 3, पार्ट थर्ड, इकाई 4, पार्ट 4 और इकाई 5, पार्ट 5, इसको हम लोग कंप्लीट करेंगे। आप सभी को पता है कि आपकी परीक्षा कब से है। आगरा यूनिवर्सिटी की 6 सितंबर से है और राजा महेंद्र प्रताप यूनिवर्सिटी की 3 सितंबर से। तो सभी लोग अपनी पढ़ाई को ऐसे ही कंटिन्यू रखें, क्योंकि ये MCQs आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। इन MCQs को आप देखते रहिए। और आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, आपको वीडियो अच्छा लगा करे तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कर दिया करें और शेयर भी करें, जो भी सुझाव हो उसको कमेंट भी किया करें। तो हम लोगों ने पार्ट सेकंड तक कंप्लीट कर लिया है। हम लोग बात करते हैं इकाई 3 की, विषय का आधुनिक पक्ष। इकाई 3, 4, 5 इसमें ही हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। ऑप्शन संख्या, क्वेश्चन संख्या 1। उससे पहले मैं आपको बता दूं, जैसे ही यह यूनिट कंप्लीट हो जाएगी इसका मैं पीडीएफ टेलीग्राम चैनल में अपलोड कर दूंगा। आप सभी लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें, वहां से आपको सारे पीडीएफ्स मिल जाएंगे। जैसे ही एक पेपर कंप्लीट होता है मैं उसकी पीडीएफ वहां पे अपलोड कर देता हूं, तो आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए आप इसी चैनल के अबाउट में जाके वहाँ से आप एक लिंक पाएंगे परमा एडुग्यान के नाम से, उसको आप ज्वाइन करिए, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल पर पहुँच जाएंगे और वहाँ पर आपको सारी पीडीएफ्स मिल जाएंगे। ठीक है, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा आज का पहला प्रश्न। पाठ्यचर्या में अस्थिरता तथा परिवर्तनशीलता नहीं होनी चाहिए, उक्त कथन है ऑप्शन संख्या आ शंकराचार्य का। क्वेश्चन 2, राष्ट्रीय जनसंख्या नीति की घोषणा की गई ऑप्शन संख्या आ 1976 में। क्वेश्चन 3, परिवार नियोजन कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ? तो ऑप्शन संख्या आ 1952 में। क्वेश्चन 4, भारत सरकार ने राष्ट्रीय जनसंख्या परियोजना की स्थापना कब की? तो ऑप्शन संख्या आ 1980 में। क्वेश्चन 5, जनसंख्या शिक्षा गोष्ठी का आयोजन 1970 में कहाँ किया गया? ऑप्शन संख्या आ यूनेस्को द्वारा बैंकॉक में। क्वेश्चन 6, जनसंख्या शिक्षा को राष्ट्रीय कार्यक्रम के रूप में कब स्वीकार किया गया? ऑप्शन संख्या आ 1980 में। क्वेश्चन 7, दर्शन पर पाठ्यचर्या का संगठन जितना आधारित है उतना शिक्षा का कोई अन्य पक्ष नहीं है, उक्त कथन है ऑप्शन संख्या आ रस्क का।
क्वेश्चन आठ, भारत में अध्ययन विषयों के आधुनिक पक्ष हैं। ऑप्शन संख्या द है उपयुक्त सभी, तो सभी में है आ सर्वांगीण विकास से संबंधित शिक्षा, बा है बालक बालिकाओं की समान शिक्षा और सा है शिक्षा की सार्वभौमिकता। क्वेश्चन संख्या नौ, नेशनल एजुकेशन एसोसिएशन का मुख्य कार्यालय कहाँ है? तो ऑप्शन संख्या है बा अमेरिका में। क्वेश्चन दस, मातृभाषा तथा उद्योग को अनिवार्य घोषित किया गया। ऑप्शन संख्या आ कमेनियस ने। क्वेश्चन ग्यारह, चयन के वर्ग के आधार पर पाठ्यक्रम में कितने विषय रखे जाते हैं? ऑप्शन संख्या स सात विषय। क्वेश्चन बारह, शारीरिक शिक्षा किस लिए आवश्यक है? तो ऑप्शन संख्या दा के साथ जाएंगे, उपर्युक्त सभी कार्य हेतु। तो सभी कार्य कौन कौन से हैं? आ है शारीरिक चुस्ती हेतु, ब मानसिक जागरूकता हेतु और सा है चरित्र निर्माण हेतु। क्वेश्चन तेरह, मेहता समिति ने लिंग के आधार पर पाठ्यक्रम पृथकता को सही माना है। ऑप्शन संख्या बा नहीं। क्वेश्चन चौदह, शिक्षा की मूल समस्या पाठ्यक्रम भी है, यह कथन किसका है? यह है ऑप्शन संख्या ब ब्रिग्स का। क्वेश्चन पंद्रह, पाठ्यक्रम निर्माण में कैसे विषयों को शामिल किया जाए जो कि संस्कृति के संकलन हेतु आवश्यक हो? तो ऑप्शन संख्या द उपर्युक्त सभी, सभी में जाएंगे आ भाषा, ब इतिहास और सा है साहित्य व विज्ञान। क्वेश्चन सोलह, वैज्ञानिक विषयों को अधिक महत्व देते हैं। ऑप्शन संख्या आ हर्बर्ट स्पेंसर। क्वेश्चन सत्रह, पाठ्यक्रम से किन लक्ष्यों की प्राप्ति होनी चाहिए? ऑप्शन संख्या दा के साथ जाएंगे, उपर्युक्त सभी की, तो सभी में है आ प्रजातांत्रिक लक्ष्यों की, ब सामाजिक न्याय की, स धर्मनिरपेक्षता संबंधी लक्ष्यों की। प्लीज़ जो भी बैकग्राउंड में साउंड है उसको ना ध्यान दें, आप अपने पढ़ाई पे ध्यान दें, कुछ चीज़ें होती रहती हैं, सॉरी उसके लिए। क्वेश्चन संख्या अट्ठारह, निम्न प्राथमिक स्तर के पाठ्यक्रम में होनी चाहिए। ऑप्शन संख्या स आ और बा दोनों, आ है एक मातृभाषा, बा है एक क्षेत्रीय भाषा। क्वेश्चन उन्नीस, प्राथमिक स्तर पर किस प्रकार के मूल्यों की शिक्षा दी जाए? तो ऑप्शन संख्या स आ और बा दोनों, आ है नैतिक और बा है आध्यात्मिक। क्वेश्चन बीस, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने किस प्रकार की शिक्षा व्यवस्था की है? ऑप्शन संख्या आ ten plus two plus three, option संख्या आ। क्वेश्चन इक्कीस, शिक्षा की राष्ट्रीय नीति की शुरुआत कब की गई? ऑप्शन संख्या बा उन्नीस सौ अड़सठ में। क्वेश्चन बाईस, विद्यालय शिक्षा के निर्माण तत्व कैसे होने चाहिए? ऑप्शन संख्या द उपर्युक्त सभी, तो सभी में है आ तत्व साहित्यिक वाले, बा वैज्ञानिक कार्य वाले, सा मानव शास्त्र वाले। क्वेश्चन तेईस, छात्रों के विकास हेतु प्राइमरी विद्यालयों में किस योजना का शुभारंभ किया गया? ऑप्शन संख्या बा कल्प योजना का। क्वेश्चन चौबीस, उन्नीस सौ छियासठ में स्वास्थ्य का नया सिद्धांत दिया। ऑप्शन संख्या आ फ्रेडरिक हर्जबर्ग ने। क्वेश्चन पच्चीस, विषय वर्ग का सर्वप्रथम आधुनिक पक्ष किससे संबंधित है? तो ऑप्शन संख्या आ सर्वांगीण विकास से। क्वेश्चन छब्बीस, विषय वस्तु में आधुनिक पक्ष की शिक्षण नीतियां किससे संबंधित है? ऑप्शन संख्या द उपर्युक्त सभी से, तो सभी है आ सृजनात्मक चिंतन से, ब सर्वांगीण विकास से और सा है विचारों से। क्वेश्चन सत्ताईस, भारत में विषय वर्ग के आधुनिक पक्ष के परिदृश्य किससे संबंधित है? तो ऑप्शन संख्या है द उपयुक्त सभी से सभी में आ जाता है सर्वांगीण विकास, बाह्य शिक्षा की सार्वभौमिकता से, सह विश्व शांति की शिक्षा से। क्वेश्चन संख्या अट्ठाईस, विषय वर्ग संबंधित चुनौतियाँ किस विधि से संबंधित होती हैं? ऑप्शन संख्या द उपयुक्त सभी से सभी में आ जाता है अ, नवीन ज्ञान की खोज से, बाह्य विविध संकायों के समन्वय से, सह विषय वर्ग की समस्याओं के उन्मूलन से। क्वेश्चन उनतीस, भाषा विज्ञान है ऑप्शन संख्या आ, भाषा के उद्गम का। क्वेश्चन तीस, कौन सा शिक्षा दर्शन प्रवर्तित अनुशासन की भर्त्सना करता है तथा बच्चों की रुचि पर आधारित सामाजिक अनुशासन की हिमायत करता है? ऑप्शन संख्या सा, प्रयोजनवाद। क्वेश्चन इकतीस, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 में कक्षा सेकेंड या दो तक गृहकार्य की अनुशंसा नहीं की गई है। कक्षा तीन से प्रति सप्ताह कितने दिन के गृह गृह कार्य की अनुशंसा की गई है? तो ऑप्शन संख्या बा, दो दिन के। क्वेश्चन संख्या बत्तीस, प्राथमिक स्तर पर भी श्री अरविंद द्वारा सुझाए गए पाठ्यक्रम में निम्नांकित में से क्या नहीं था? तो ऑप्शन संख्या बा, शरीर विज्ञान और स्वास्थ्य शिक्षा। क्वेश्चन तैंतीस, गांधी जी की बेसिक शिक्षा में विद्यालयी परिवेश पर सर्वाधिक प्रभाव किसका था? ऑप्शन संख्या आ, प्रकृतिवाद का। क्वेश्चन चौंतीस, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार निम्नांकित में से कौन सा प्रमुख बदलाव नहीं है? तो ऑप्शन संख्या बा, अध्येता स्वायत्तता से अध्यापक अभिदशा की ओर। क्वेश्चन पैंतीस, पुस्तक दिवा स्वप्न के लेखक थे ऑप्शन संख्या आ, गिजू भाई बधेका। क्वेश्चन छत्तीस, विद्यार्थियों में नैतिक मूल्यों की श्रेष्ठतम स्थापना की जा सकती है ऑप्शन संख्या बा, पाठ्य सहगामी क्रियाओं से। क्वेश्चन सैंतीस, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 के अनुसार विद्यालय विकास योजना का निर्माण किसका दायित्व है? ऑप्शन संख्या बा, विद्यालय प्रबंधन समिति का। क्वेश्चन अड़तीस, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 के अनुसार छठी से आठवीं कक्षा तक के विद्यालय के लिए एक पूर्णकालिक मुख्याध्यापक उपलब्ध कराया, जहां बच्चों की प्रवेश संख्या होगी ऑप्शन संख्या आ अस्सी से अधिक। क्वेश्चन उनतालीस, विद्यालय में शारीरिक दंड पर रोक लगी है ऑप्शन संख्या द आरटीआई अधिनियम 2009 द्वारा। क्वेश्चन चालीस, न्यूनतम अधिगम स्तर एमएलएम उन्नीस सौ इक्यानवे स्थापित किए गए थे ऑप्शन संख्या आ समता और गुणवत्ता के संयोजन हेतु। क्वेश्चन इकतालीस, जहां तक मूल्यों का प्रश्न है ऑप्शन संख्या बा के साथ जाएंगे, यथार्थवादी तथा आदर्शवादी दोनों के मूल्यों का आधार मानव अनुभव होता है। क्वेश्चन बयालीस, किस शिक्षा दर्शन के अनुसार शिक्षक की भूमिका मात्र पथ प्रदर्शक और प्रेषक की बताई गई? ऑप्शन संख्या आ प्रकृतिवाद। क्वेश्चन तैंतालीस, पाठ्यक्रम के विकास की संकल्पना में क्या शामिल नहीं है? तो ऑप्शन संख्या है आ अंतरराष्ट्रीय विचार। क्वेश्चन चवालीस, पाठ्यक्रम में बन, पाठ्यक्रम बनाने में कक्षा स्तर के अनुसार विषय वस्तु को विभाजित करने का काम किसके अंतर्गत आता है? ऑप्शन संख्या बा विषय वस्तु का श्रेणीकरण। क्वेश्चन पैंतालीस, निम्नलिखित में से कौन सा दृष्टिकोण अधिगम को ज्ञान अर्जित करने और उपयोग करने की श्रेष्ठता मानसिक प्रक्रिया के रूप में देखता है? ऑप्शन संख्या आ रचनावादी। क्वेश्चन छियालीस, किसी विद्यालय पाठ्यक्रम की सर्वाधिक सटीक परिभाषा है ऑप्शन संख्या आ, पाठ्यक्रम की पूर्ण सारणी। क्वेश्चन सैंतालीस, पाठ्य पुस्तकों के पक्ष में मुख्य तर्क यह दिया जाता है कि ऑप्शन संख्या सा, पाठ्य पुस्तकें यह सुनिश्चित करती हैं कि शिक्षार्थियों द्वारा कितनी न्यूनतम प्रमाणिक विषय वस्तु का अध्ययन किया जाता है। क्वेश्चन अड़तालीस, वर्धा शिक्षा प्रणाली का प्रस्ताव किसे माना जाता है? ऑप्शन संख्या द, महात्मा गांधी को माना जाता है। क्वेश्चन उनचास, शिक्षा की किंडरगार्टन प्रणाली का मुख्य प्रस्तावक किसे माना जाता है? ऑप्शन संख्या आ, फ्रॉबेल को। क्वेश्चन पचास, पुस्तकें संचार का सशक्त स्रोत हो सकती हैं बशर्ते कि ऑप्शन संख्या बा, विषय वस्तु निदर्शी हो। क्वेश्चन इक्यावन, बच्चे दो अंकों की संख्या को जोड़ना और घटाना स्कूल में सीख लेते हैं, परंतु जब वे आइसक्रीम या चॉकलेट खरीदते हैं तो उन्हें यह गणना करने में कठिनाई होती है कि उन्हें कितने पैसे वापस लेने हैं, या शायद इसलिए क्योंकि ऑप्शन संख्या बा के साथ जाएंगे, कार्यविधिक ज्ञान प्राय काफ़ी अभ्यास के बाद सीखा जाता है। क्वेश्चन संख्या बावन, ललित अपने कक्षा सहपाठी दिनेश की सहायता से अपनी शैक्षिक समस्याओं का समाधान कर पाता है। निम्नलिखित में से कौन सी धारणा उसकी स्थिति को स्पष्ट करती है? ऑप्शन संख्या आ, समीपस्थ विकास का क्षेत्र। क्वेश्चन तिरपन, किसी भी प्रकार के ऐतिहासिक या समकालीन सामाजिक और आर्थिक अलाभ की बोधगम्य मौजूदगी किसका आधार होगी होती है? ऑप्शन संख्या आ, शिक्षा में समावेशन का। क्वेश्चन चौवन, निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति प्रयोजनवाद की घोतक होगी? ऑप्शन संख्या ब, कोई संस्था इतनी पुनीत नहीं हो सकती जिसका विवेचित विश्लेषण अनिवार्य ना हो। क्वेश्चन पचपन, वे व्यक्ति जिनका शैक्षिक दर्शन प्रयोजनवाद है, ऑप्शन संख्या सा के साथ जाएंगे, दावा करते हैं कि ज्ञान अंतरिम या अस्थायी होता है तथा सत्य सापेक्ष होता है। क्वेश्चन छप्पन, एक लोकतांत्रिक समाज का मूल आदर्श है, ऑप्शन संख्या आ, जिस चीज को भी व्यक्ति अनुचित समझे तुरंत उसकी आलोचना करे। क्वेश्चन सत्तावन, विद्यालयी पाठ्यचर्या का उद्देश्य होता है, ऑप्शन संख्या द, बच्चों को एक प्रभावी और अर्थपूर्ण जीवन यापन के लिए अपेक्षित कौशल प्रदान करना। क्वेश्चन अट्ठावन, प्रकृति अनुसार शिक्षित करने से अभिप्राय है, ऑप्शन संख्या सा, प्रकृति नियमों का अध्ययन करना और शैक्षिक प्रक्रिया में उनका उपयोग करना। क्वेश्चन उनसठ, नूतन ज्ञान को विस्तार पूर्वक प्रस्तुत करने और उसे संगठित करने में विद्यार्थियों की सहायता करने का सर्वाधिक व्यवहारिक तरीका है, ऑप्शन संख्या द, समस्या आधारित अधिगम का उपयोग करना। क्वेश्चन साठ, अध्यापन पद्धतियों के संबंध में दार्शनिक विचारधारा के किस संप्रदाय का मत है कि अध्यापन पद्धति को पहली चीजों सिद्धांतों से हटकर अंतिम चीजों, फलों, परिणामों, तथ्यों पर विचार करना समाविष्ट करना चाहिए। धारणाओं का सत्यापन करने की प्रक्रिया के दौरान उन्हें अनुभव के अधीन छोड़ देने में ही सत्य के उदाहरण मिलते हैं। सत्य का अर्थ सत्यापन है, ऑप्शन संख्या बा, व्यवहारिकतावाद। क्वेश्चन इकसठ, निम्नलिखित में से कौन सा विचार रविंद्रनाथ टैगोर के दृष्टिकोण से संबंधित नहीं है? तो ऑप्शन संख्या है बा, उन्होंने हस्तशिल्प केंद्रित शिक्षा की वकालत की।
क्वेश्चन बासठ, समकलित शिक्षा अवधारणा किसने प्रस्तुत की? ऑप्शन संख्या दा, श्री अरविंदो ने। क्वेश्चन तिरसठ, शिक्षा की किंडरगार्टन प्रणाली किसके द्वारा संगठित की गई थी? ऑप्शन संख्या बा, फ्रोबेल के द्वारा। क्वेश्चन चौसठ, नैतिक विकास के एक महत्वपूर्ण सिद्धांत को किसने प्रस्तुत किया था? ऑप्शन संख्या सा, लॉरेंस कोहलबर्ग ने। क्वेश्चन पैंसठ, किंडरगार्टन पद का अर्थ है ऑप्शन संख्या आ, बच्चों का खेल का मैदान। क्वेश्चन छाछठ, अधिक लाड़ प्यार बच्चे को बिगाड़ देता है या मान्यता अनुशासन के एक प्रकार से संबंधित है जिसका समर्थन ऑप्शन संख्या सात व्यवहारिकतावादी दर्शन ने किया है। क्वेश्चन सड़सठ, यह कथन किसने कहा? क्या साहित्य वही दर्शाता है जो इतिहास में चित्रित है? ऑप्शन संख्या बा, रविंद्रनाथ टैगोर। क्वेश्चन अड़सठ, पाठ्यक्रम में भाषा क्या होनी चाहिए? ऑप्शन संख्या बा, मातृभाषा। क्वेश्चन उनहत्तर, महात्मा गांधी ने शिक्षा में किन कार्यों पर बल दिया है? ऑप्शन संख्या सा, उपयुक्त दोनों पर। तो दोनों में क्या है? आ, कार्यानुभव और बा है बुनियादी शिक्षा। क्वेश्चन सत्तर, पाठ्यक्रम के माध्यम से समाज में किसकी पूर्ति होनी चाहिए? ऑप्शन संख्या सा, उपयुक्त दोनों की, तो दोनों है आ आवश्यकताओं की, बा आकांक्षाओं की। क्वेश्चन इकहत्तर, बालक बालिकाओं को पूर्ण रूप से शिक्षा देने पर किसने बल दिया? ऑप्शन संख्या है आ, श्रीमती हंसा समिति ने। क्वेश्चन बहत्तर, पाठ्यक्रम समाज की ऑप्शन संख्या यहाँ पे है आ, प्रवृत्ति को प्रतिबिंबित करता है। क्वेश्चन तिहत्तर, बालक मनुष्य का पिता होता है या किसका कथन है? ऑप्शन संख्या बा, विलियम वर्ड्सवर्थ का। क्वेश्चन चौहत्तर, पाठ्यक्रम के ऐतिहासिक पक्षों के कितने बिंदु हैं? ऑप्शन संख्या आ, तीन बिंदु। क्वेश्चन पचहत्तर, गणित का दैनिक जीवन में किन कार्यों में प्रयोग होता है? ऑप्शन संख्या सा, उपर्युक्त दोनों, तो दोनों में है आ आय व्यय और बा है लेन देन. क्वेश्चन छिहत्तर, गणित की भाषा होती है? ऑप्शन संख्या आ, सार्वभौमिक। क्वेश्चन सतहत्तर, गणित द्वारा कार्यों को किस प्रकार करना सीखा जाता है? ऑप्शन संख्या दा, उपर्युक्त सभी प्रकार से सभी है क्रमबद्ध तरीके से, नियमित रूप से और सा है शुद्धतापूर्ण तरीकों से। क्वेश्चन अठहत्तर, आर्ट शब्द का उद्भव किस भाषा से हुआ है? ऑप्शन संख्या आ, लैटिन भाषा से। क्वेश्चन उन्यासी, कला शब्द का अभिप्राय है? ऑप्शन संख्या दा, उपर्युक्त सभी, तो सभी में है आ सुंदर, ब कोमल और सा है मधुर। क्वेश्चन अस्सी, कला की महत्वपूर्ण भावना क्या है? ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, सभी में आ जाता है आ सत्यम, ब शिवम और सा सुंदरम। क्वेश्चन इक्यासी, कला अनुकरण यह किसकी परिभाषा है? ऑप्शन संख्या आ अरस्तु की। क्वेश्चन बयासी, कला ही जीवन है यह क्या है? ऑप्शन संख्या बा लोकोक्ति। क्वेश्चन तिरासी, सामाजिक विज्ञान का किसके विकास पर बल है? ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, तो सभी में आ जाता है अ समाज, बा जीवन स्तर और सा है पर्यावरण। क्वेश्चन चौरासी, सामाजिक अध्ययन की पाठ्यचर्या कैसी होनी चाहिए? ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, तो सभी में आ जाता है अ बाल केंद्रित, ब समाज केंद्रित और सा है एकीकरण वाली।
क्वेश्चन पचासी, सामाजिक विज्ञान शिक्षण की मुख्य क्रियाओं को किस प्रकार दर्शाया जाता है? ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी के द्वारा, चार्ट द्वारा, मॉडल द्वारा और मानचित्र द्वारा। क्वेश्चन छियासी, नागरिक शास्त्र के अध्ययन में कौन कौन से कर्तव्य आते हैं? ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, तो सभी में है आ, पड़ोसियों के प्रति कर्तव्य, देश के प्रति कर्तव्य और सा है केंद्रीय सरकार के प्रति कर्तव्य। क्वेश्चन सत्तासी, सामान्य शिक्षण के लिए पाठ्यक्रम में इतना महत्वपूर्ण विषय कोई नहीं है जितना कि सामाजिक अध्ययन। यह कथन किसका है? ऑप्शन संख्या आ, प्रोफेसर एड वुड का। क्वेश्चन अट्ठासी, पाठ्य पुस्तकों के मुख्य लाभ क्या हैं? ऑप्शन संख्या द, उपयुक्त सभी, तो सभी में आ जाता है आ, छात्रों की आवश्यकताओं की पूर्ति करती है, ब, आधार प्रदान करती है और सा, ज्ञान संगठित करती है। क्वेश्चन नवासी, भ्रमण विधि है। ऑप्शन संख्या द, उपयुक्त सभी, तो सभी में है आ, बाल केंद्रित, ब, प्रकृति के प्रति आकर्षित होने वाली और सा है अर्जित ज्ञान वाली। क्वेश्चन संख्या नब्बे, छात्रों में नागरिक शास्त्र के पाठ्यक्रम के माध्यम से किन मूल्यों का विकास होता है? ऑप्शन संख्या आ, प्रजातांत्रिक। क्वेश्चन इक्यानवे, विद्यालय स्तर पर विज्ञान के कितने वर्गों को रखा गया है? ऑप्शन संख्या द, उपयुक्त सभी, तो सभी में आपको पता है भौतिक विज्ञान, जीव विज्ञान और रसायन विज्ञान। क्वेश्चन बानवे, जीव विज्ञान के पाठ्यक्रम में किस प्रकार के उद्देश्यों को रखा जाता है? ऑप्शन संख्या सा, अ और बा दोनों, तो आ है सामाजिक विज्ञान और बा है प्राकृतिक विज्ञान। क्वेश्चन तिरानवे, किन भाषाओं में अलंकारों का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन संख्या सा, उपर्युक्त दोनों, तो दोनों में है अ हिंदी और बा है अंग्रेजी। क्वेश्चन चौरानवे, विद्यालय में छात्रों को पढ़ाने के अनेक विषय कौन कौन से हैं? ऑप्शन संख्या है द, उपर्युक्त सभी, सभी में है अ गणित विज्ञान, ब है हिंदी और सा है अंग्रेजी। क्वेश्चन पंचानवे, संस्कृत भाषा को किस कक्षा से पृथक विषय की मान्यता दी जाती है? ऑप्शन संख्या आ, कक्षा तीन से। क्वेश्चन छियानवे, विज्ञान की प्रयोगशाला कितने वर्गों में विभाजित की जाती है? ऑप्शन संख्या आ तीन। क्वेश्चन संतानवे, उद्देश्य एक पहले सोचा हुआ लक्ष्य है जो कुछ सरगर्मी या चालाक व्यवहार को एक दिशा प्रदान करता है। यह कथन किसका है? ऑप्शन संख्या आ, जॉन डीवी का। क्वेश्चन अट्ठानवे, वाणिज्य शिक्षा शिक्षण का वह रूप है जो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से व्यापारी को उसके कार्यों के लिए तैयार करे। यह कथन किसका है? ऑप्शन संख्या सा, हेरिक का। क्वेश्चन निन्यानवे, वाणिज्य शिक्षा मुख्य से आर्थिक शिक्षा का कार्यक्रम है जो धन को उपलब्ध, संचित और उसको व्यय करने में व्यय करने से संबंधित है। यह कथन किसका है? ऑप्शन संख्या आ, पॉल एस लॉमेक्स का। क्वेश्चन सौ, अर्थशास्त्र विषय के मुख्य तत्व हैं। ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, सभी में आ जाता है अ आर्थिक सिद्धांत, ब आर्थिक विकास और सा है आर्थिक उपकरण। क्वेश्चन 101, पाठ्यक्रम किस तरह के वातावरण के घटकों के विषय में जागरूकता प्रदान करता है? ऑप्शन संख्या सा, आ और बा दोनों, आ है भौतिक और बा है सामाजिक। क्वेश्चन 102, सामाजिक जीवन में वृद्धि हेतु आवश्यक तत्व क्या है? ऑप्शन संख्या है सा, आ और बा दोनों, आ है संप्रेषण कौशल का विकास, बा है आवश्यक भाषा योग्यताएं होना। क्वेश्चन 103, यदि अध्यापक पाठ्यक्रम के विषय में जानकारी रखता है तो किस प्रक्रिया को प्रभावशाली बनाया जा सकता है? ऑप्शन संख्या स, आ और बा दोनों। आ है शिक्षण प्रक्रिया को और बा है अधिगम प्रक्रिया को। क्वेश्चन 104, पाठ्यक्रम में किन तत्वों में समावेश रहता है? ऑप्शन संख्या द, अ और बा दोनों में। आ है ज्ञान का और बा है दक्षता का। क्वेश्चन 105, किस विद्वान ने पाठ्यक्रम में वैज्ञानिक व सांस्कृतिक विषयों को महत्व दिया है? ऑप्शन संख्या बा, हक्सले ने। क्वेश्चन 106, यथार्थवाद में पाठ्यक्रम में कितने विषयों को शामिल किया जाता है? ऑप्शन संख्या आ, 30 से 35। क्वेश्चन 107, बाल केंद्रित शिक्षा में क्या देखा जाता है? ऑप्शन संख्या द, उपरोक्त सभी। तो सभी में है अ बालकों की रुचि, बा है बालकों की आयु और सा है बालकों की अभिवृत्ति। 108, माध्यमिक शिक्षा आयोग उन्नीस सौ बावन चौवन ने पाठ्यक्रम निर्माण के कितने सिद्धांत बताए हैं? ऑप्शन संख्या आ 6। क्वेश्चन 109, पाठ्यक्रम के कितने पक्ष हैं? ऑप्शन संख्या आ 3। 110, पाठ्यक्रम विद्यालय के किन कार्यक्रमों कार्यक्रमों का आधार होता है? ऑप्शन संख्या आ शैक्षणिक। 111, नई शिक्षा नीति की शुरुआत किस सन में हुई है? ऑप्शन संख्या बा उन्नीस सौ छियासी। क्वेश्चन 112, ten plus two plus three शैक्षिक संरचना फार्मूलों को व्यवहारिक रूप से किसके द्वारा प्रयोग में लाया गया? ऑप्शन संख्या बा राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी के द्वारा। क्वेश्चन 113, उच्चतर प्राथमिक स्तर पर विज्ञान कितने भागों में विभक्त हो जाता है? ऑप्शन संख्या आ 5। 114, एक अच्छा पाठ्यक्रम सदैव होता है। ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, सभी के साथ आ जाता है संलग्नशील, बा है वृद्धिशील और सा है विकासशील। 114 का ऑप्शन संख्या द. 115, पाठ्यक्रम के कारक कौन से हैं? ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, सभी में आ जाता है आ शिक्षा के लक्ष्य, बा है पाठ्यक्रम की प्रक्रिया, सा है अंतिम उत्पादों का मूल्यांकन। 116, कोर पाठ्यक्रम के विषय होते हैं। ऑप्शन संख्या सा, आ और बा दोनों, तो आ है कुछ अनिवार्य और बा है कुछ ऐच्छिक। क्वेश्चन 117, विषय केंद्रित पाठ्यक्रम का दूसरा नाम क्या है? ऑप्शन संख्या है बा पुस्तक आधारित पाठ्यक्रम। 118, पाठ्यक्रम संपूर्ण मानव जाति के ज्ञान एवं अनुभव का प्रतिरूप होना चाहिए, यह कथन किसका है? ऑप्शन संख्या आ फ्रोबेल का। 119, तत्वों को क्रमबद्ध रूप में प्रस्तुत करने से किन तत्वों का विकास किया जा सकता है? ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी का, तो सभी में आ जाता है अ प्रत्ययों का, ब विचारों का और सा तथ्यों का। 120, पाठ्यक्रम निर्माण करते समय बच्चों की किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? ऑप्शन संख्या सा, आ और बा दोनों का, आ है मानसिक स्तर और बा है परिपक्वता। 121, विषय केंद्रित पाठ्यक्रम का दूसरा रूप क्या है? तो ऑप्शन संख्या है आ शास्त्र केंद्रित पाठ्यक्रम। 122, पाठ्यक्रम विकास के मुख्य आयाम कौन से हैं? तो ऑप्शन संख्या है सा, आ और बा दोनों, आ है विषय वस्तु और बा है उद्देश्य। 123, चयनित विषय वस्तु के मुख्य आयाम कौन से हैं? तो ऑप्शन संख्या है द, उपर्युक्त सभी, सभी में आ जाता है अ ज्ञान का चयन, बा सूचनाओं का औपचारिक संगठन और सा है विषय वस्तु की समझ।
124 विषय वस्तु किस प्रकार की होनी चाहिए? ऑप्शन संख्या दा के साथ जाएँगे उपयुक्त सभी। तो सभी में है संकल्पनाओं वाली, बा है छात्रों के मूल्यों पर विचारों वाली और सा है अधिगम योग्यताओं से परिपूर्ण। 125 पाठ्यक्रम के मुख्य पहलू कौन से हैं? तो ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, सभी में आ जाता है आ, शिक्षा के उद्देश्य, बा है पाठ्यक्रम की प्रक्रिया और सा है अंतिम उत्पादों का मूल्यांकन। 126 पाठ्यक्रम के प्रारूपों के कितने भाग हैं? ऑप्शन संख्या है आ, चार भाग हैं। 127 विषय वस्तु किस आधार पर व्यवस्थित की जाती है? ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, सभी में आ जाता है आ, प्राचीन काल, बा मध्यकाल और सा है आधुनिक काल। 128 विषय वस्तु गठन में किन किन सावधानियों को महत्व दिया जाता है? ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, सभी में आ जाता है आ, शुद्धता, बा योग्यता व क्षमता, सा है उपयोगिता। एक सौ उनतीस विषय वस्तु छात्रों को किन आवश्यकताओं को पूर्ण करने वाली होनी चाहिए? ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, सभी में आ जाता है आ कौशल, ब रुचियां और सा है मूल्य। 130 अधिगम अनुभव छात्रों को किन क्षेत्रों में पूर्ण विकास की शक्ति देने वाले होने चाहिए? ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, सभी में आ जाता है अ संज्ञानात्मक, ब भावात्मक और सा है मनोक्रियात्मक। क्वेश्चन 131 पाठ्यक्रम की प्रवृत्ति क्या है? ऑप्शन संख्या स, आ और ब दोनों, आ है परिवर्तित और बा है विकसित होना। 132 शिक्षण विधियों का चयन किस आधार पर करना चाहिए? ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, सभी में है ऑप्शन आ विषय वस्तु, बा है संरचना और सा है विकास स्तर। 133 पाठ्यक्रम मूल्यांकन का अर्थ किससे है? ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी से है, तो सभी में है आ विषय वस्तु से, बा है पाठ्यक्रम के घटकों उद्देश्यों से और सा है विभिन्न विधियों से। 134 पाठ्यक्रम नियोजन अवस्था में संलग्न रहने वाले व्यक्ति कौन-कौन हैं? ऑप्शन संख्या द, उपर्युक्त सभी, सभी में आ जाता है आ छात्र अभिभावक, ब विद्यालय अध्यापक और सा है विषय विशेषज्ञ। 135 रचनात्मक या निर्माणात्मक मूल्यांकन किस प्रकार की प्रक्रिया का प्रयोग करता है? ऑप्शन संख्या सा, आ और बा दोनों की, आ है पुनर्निर्वेश और बा है समायोजन की। क्वेश्चन 136 पाठ्यक्रम प्रतिमान कौन से होते हैं? यहाँ पे उपयुक्त सभी है, ऑप्शन संख्या द, तो सभी में कौन कौन से? आ है उद्देश्य या मूल्यांकन प्रतिमान, बा है प्रक्रिया प्रतिमान और सा है परिस्थिति प्रतिमान। क्वेश्चन 137 मानव व्यवहार के आधार पर प्रतिमानों को कितने वर्गों में विभाजित किया गया है? ऑप्शन संख्या है आ, चार विभागों में। क्वेश्चन संख्या 138 नैतिक प्रतिमानों के अंतर्गत कौन से विषय आते हैं? तो ऑप्शन संख्या है द, उपरोक्त सभी, सभी में आ जाता है आ साहित्य, ब इतिहास और सा है धार्मिक विषय। एक सौ उनतालीस सौंदर्य बोधात्मक वर्ग में कौन से विषय आते हैं? ऑप्शन संख्या है द, उपरोक्त सभी, सभी में आ जाता है आ साहित्य, ब संगीत और सा है ललित कलाएं।
140 पैराडाइम किस प्रकार की रूपरेखा का समूह है? ऑप्शन संख्या द के साथ जाएंगे, उपयुक्त सभी का, तो सभी में है आ समस्या का, बा उपकल्पनाओं का और सा है विधियों का। 143 कलिंगर ने पैराडाइम का अंग किसे माना है? तो ऑप्शन संख्या है द उपयुक्त सभी को, सभी में आ जाता है आ ग्राफ को, बा रेखा चित्र को और सा है शाब्दिक कथन को। 142 पैराडाइम समस्या तक पहुंचने हेतु क्या है? ऑप्शन संख्या द उपयुक्त सभी, सभी में है आ मार्ग, ब ढांचा और सा है रूपरेखा। क्वेश्चन 143 पैराडाइम शोध कार्य को किस रूप में प्रस्तुत करता है? ऑप्शन संख्या सा आ एवं ब दोनों, आ है व्यवस्थित और बा है क्रमबद्ध। तो हमारा ये पार्ट थर्ड भी कंप्लीट हो गया है। माफ़ी चाहता हूँ आप सभी से, अभी इस पार्ट में मैं सिर्फ और सिर्फ आपको पार्ट थर्ड ही कंप्लीट करा रहा हूँ और मैं आपसे वादा करता हूँ अभी इसके तुरंत बाद ही मैं आपको पार्ट फोर्थ और फिफ्थ आज ही आपको मैं कंप्लीट करके दे दूँगा। कुछ प्रॉब्लम हो रही है इस वजह से मैं उसको कंप्लीट नहीं करा पा रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग इस बात को समझ पाएंगे। किसी कारणवश मैं शायद मैं ऐसा नहीं कर पा रहा हूँ, तो इसका एक पार्ट और मैं लेके आऊँगा पार्ट थर्ड, तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। मैंने स्टार्टिंग में बोल ज़रूर दिया था, मगर अभी कुछ ऐसी प्रॉब्लम हो गई जिसको मैं अभी उसको कंटिन्यू नहीं कर सकता हूँ, तो आप सभी से माफ़ी चाहता हूँ। मैं अभी इसको तुरंत बाद पार्ट थर्ड में जो बचे हुए इसके दोनों पार्ट हैं मैं उसको आपको जल्दी से जल्दी कंप्लीट करा दूंगा। प्लीज़ पैनिक मत होइए, आप भरोसा रखिए मुझ पर, मैं आपके सारे MCQs आपके एग्जाम से पहले कंप्लीट करा दूंगा। तो प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर करते रहें अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करें। Thank you सभी को।